हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों करंट अफेयर शुरू करते हैं। विश्व आदिवासी दिवस। देखिए, अभी कुछ दिन पहले भारत में राष्ट्रीय आदिवासी दिवस मनाए जाने की घोषणा किया गया था। राष्ट्रीय आदिवासी दिवस मनाए जाने की घोषणा किया गया था और ये बिरसा मुंडा के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में किया गया था। इन्होंने 1899 में अंग्रेज़ों से पंगा लिया था और भारत का प्रतिनिधित्व यानी आदिवासी समुदाय का प्रतिनिधित्व बिरसा मुंडा ने किया था। तो ये राष्ट्रीय आदिवासी दिवस के रूप में मनाया जाने का निर्णय लिया गया था और ये भी लिया गया था 15 नवंबर को। उसी तरह का विश्व आदिवासी दिवस मनाए जाने की बात 9 अगस्त को मनाया जाता है। तो ये ध्यान रहे, राष्ट्रीय आदिवासी दिवस अलग है और विश्व आदिवासी दिवस अलग है। तो विश्व आदिवासी दिवस पे हम चर्चा आज करेंगे। विश्व आदिवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व आदिवासी दिवस 9 अगस्त को मनाया जाता है। 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस मनाया जाता है। आदिवासी दिवस मनाया जाता है, यानी कि यह प्रतिवर्ष मनाया जाता है, यह प्रतिवर्ष मनाया जाता है। और 2022 की थीम क्या है? विश्व आदिवासी दिवस का 2022 का थीम क्या है? पारंपरिक ज्ञान के संरक्षण और प्रसारण में स्वदेशी महिलाओं की भूमिका। यानी कि यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि केंद्र में कौन है? महिलाओं की भूमिका। यानी पारंपरिक ज्ञान के संरक्षण में, संरक्षण और प्रसार में स्वदेशी महिलाओं की भूमिका, ये थीम है 2022 की। जिनेवा में 1982 में एक बैठक हुआ था संयुक्त राष्ट्र का, संयुक्त राष्ट्र का एक बैठक हुआ था जिनेवा में, कब? 1982 में। और इस बैठक का जो मेन थीम था स्वदेशी आबादी को लेकर के। यानी स्वदेशी का मतलब ये होता है कि किसी भी देश में, चाहे वो अमेरिका हो अमेरिका हो, कनाडा हो, इंडिया हो या कोई भी देश हो, वहाँ के जो मूल निवासी हैं वो क्या बन करके रह गए हैं, एस सी एस टी। क्योंकि बाहरी लोग लड़ाकू प्रवृत्ति के होते थे, ताकतवर होते थे, वो जा कर के कब्जा कर लेते थे और कब्जा करने के बाद में वहाँ पे अपना रूल चलाते थे। लेकिन जो स्थानीय लोग होते थे, स्वदेशी होते थे, उनके पास संसाधन का अभाव होता था और वो बनकर जनजातियाँ रह जाते थे। तो स्वदेशी आबादी यानी राष्ट्र का कार्य समूह की स्वदेशी आबादी बैठक हो रही थी, उसी में मान्यता दिया गया था विश्व आदिवासी दिवस को। विश्व आदिवासी दिवस को मनाए जाने की जो मान्यता है वो जिनेवा में उन्नीस सौ बयासी में किया गया था। लेकिन संयुक्त राष्ट्र की घोषणा के अनुसार उन्नीस सौ चौरानवे से यह प्रतिवर्ष मनाया जाता है। कब से मनाया जाता है? उन्नीस सौ चौरानवे से प्रतिवर्ष मनाया जाता है। यानी ध्यान रहे कि घोषणा कब किया गया था, मान्यता मान्यता उन्नीस सौ बयासी में दिया गया था जिनेवा कन्वेंशन के आधार पर, यानी संयुक्त राष्ट्र का जिनेवा में बैठक हुआ था स्वदेशी आबादी को लेकर के, उसी बैठक में मान्यता दिया गया था कि विश्व आदिवासी दिवस मनाया जाना चाहिए। उसके 12 साल बाद, 12 साल बाद यानी उन्नीस सौ चौरानवे में एक घोषणा के द्वारा, यानी यूएनओ के घोषणा के द्वारा के द्वारा प्रतिवर्ष मनाए जाने का निर्णय लिया गया और तब से आज तक लगातार ये मनाया जाता है प्रतिवर्ष। यानी कि इस बार जो मनाया गया उसकी थीम थी पारंपरिक ज्ञान के संरक्षण और प्रसार में स्वदेशी महिलाओं की भूमिका। अब यहाँ से प्रश्न कैसे आएंगे? यहाँ से प्रश्न आएंगे कि स्वदेशी आदिवासी दिवस, स्वदेशी आदिवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो स्वदेशी आदिवासी दिवस 9 अगस्त को मनाया जाता है, 9 अगस्त को मनाया जाता है। और इसके 2022 की थीम क्या थी? 2022 की थीम थी पारंपरिक ज्ञान पारंपरिक ज्ञान के संरक्षण और प्रसारण में स्वदेशी महिलाओं की भूमिका, महिलाओं की भूमिका। विश्व आदिवासी दिवस मनाए जाने की मान्यता कब मिला? उन्नीस सौ बयासी में जिनेवा बैठक में, यूएन के जिनेवा बैठक में। और कब से मनाया जाता है? तो उन्नीस सौ चौरानवे से लगातार मनाया जा रहा है। कब से मनाया जा रहा है? उन्नीस सौ चौरानवे से लगातार मनाया जा रहा है। अगला पॉइंट है एक्स वज्र प्रहार। ये देखिए सैन्य अभ्यास है, सैन्य अभ्यास है, यानी कि सैन्य अभ्यास कई देशों का संयुक्त हो सकता है, कई देशों का एक साथ या दो देशों का एक साथ या स्वयं का अकेले हो सकता है। लेकिन जो एक्स वज्र प्रहार है यह भारत और अमेरिका के मध्य एक सैन्य अभ्यास है। किसके मध्य? भारत और अमेरिका के मध्य, यानी अमेरिका और भारत दोनों मिलकर के एक्स वज्र प्रहार का आयोजन कर रहे हैं। यानी ये प्रतिवर्ष होता है, एक बार भारत में होगा तो एक बार यूएसए में, एक बार इंडिया में तो दूसरी बार यूएसए में ये आयोजित किया जाता है बारी बारी से। यानी यह अभ्यास भारत और अमेरिका के मध्य किया जाता है। यह अभ्यास का तेरहवां संस्करण है, तेरहवां संस्करण है। यानी कि ये जो तेरहवां संस्करण का आयोजन किया गया है यह कहाँ किया गया है? हिमाचल प्रदेश के बकलोह में। हिमाचल प्रदेश के बकलोह में इसका आयोजन किया गया है और दोनों देशों के विशेष बलों द्वारा संयुक्त अभ्यास का आयोजन बारी बारी से भारत और अमेरिका में किया जाता है। इसके पहले जो 2021 में हुआ था वह बारहवां संस्करण था, जो अमेरिका के वाशिंगटन में आयोजित हुआ था। और जो चौदहवां होगा वो भी यूएसए में ही होगा, क्योंकि बारहवां वहाँ हुआ, तेरहवां भारत में हुआ, फिर चौदहवां फिर यूएसए में होगा। यहाँ से प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे? यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे कि यक्ष वज्र प्रहार, यक्ष वज्र प्रहार किसके मध्य सैन्य अभ्यास है? तो भारत और अमेरिका के मध्य। 2022 में आयोजित यक्ष वज्र प्रहार का कौन सा संस्करण था? तो तेरहवां संस्करण, तेरहवां संस्करण था। बारहवां संस्करण का आयोजन कहाँ हुआ था? तो बारहवां संस्करण का आयोजन यूएसए के वाशिंगटन में हुआ था, वाशिंगटन में हुआ था। तेरहवां संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? तो हिमाचल प्रदेश के बकलोह में, हिमाचल प्रदेश के बकलोह में किया गया। यह दोनों देशों के मध्य बारी बारी से होता है। तो ये प्रश्न आपके बन सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच, चार प्रश्न तो एकदम इसमें से बन सकते हैं। अगला पॉइंट है D wall Aryan Jim Dustan. D wall, D wall R N Jim Dustan, ये लद्दाख का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। सर्वोच्च नागरिक सम्मान ये कहाँ का है? लद्दाख का। लद्दाख क्या है? लद्दाख एक यूटी है, यानी यूनियन टेरिटरी है, यानी केंद्र शासित प्रदेश है। केंद्र शासित प्रदेश है। यहाँ पे लद्दाख का सर्वोच्च नागरिक सम्मान डीवाल आर्यन जिम डस्टन प्रदान किया जाता है। ये जब से यूटी बना है तब से जो है ये डीवाल आर्यन जिम डस्टन सर्वोच्च नागरिक सम्मान के रूप में दिया जाना प्रारंभ किया गया है। और हाल ही में इस बार का जो सम्मान है वो तिब्बत के धार्मिक गुरु, उन्हें दलाई लामा बोला जाता है। दलाई लामा को दिया गया है। दलाई लामा गुरु का पद है। इनका वास्तविक नाम है तेंजिन गोत्सो। दलाई लामा का जो वास्तविक नाम है, वास्तविक नाम तेंजिन गोत्सो। तेंजिन गोत्सो जो है दलाई लामा का वास्तविक नाम है और ये तिब्बत के चौदहवें गुरु हैं। तो याद रहे कि डीवाल आर्यन जिम डस्टन लद्दाख का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। या 2022 में तिब्बत के आध्यात्मिक गुरु दलाई लामा को इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। इस पुरस्कार को लद्दाख स्वायत्त पहाड़ी विकास परिषद लेह के द्वारा दिया जाता है। किसके द्वारा दिया जाता है? लद्दाख स्वायत्त पहाड़ी विकास परिषद लेह के द्वारा प्रदान किया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, ये एकदम समझ लीजिए कि ये पूछ, ये अगर पूछा गया तो ये स्टेटमेंट में जरूर होगा। यह छठा संस्करण है। मैंने जैसे अभी बताया कि जब यूटी बना तो दिया जाना प्रारंभ हुआ, यानी कि यह छठा संस्करण है जब पुरस्कार दिया जाना प्रारंभ किया गया है। और दलाई लामा का वास्तविक नाम तेंजिन गोत्सो है और तिब्बत के ये चौदहवें गुरु हैं। यहाँ से प्रश्न कैसे बनेंगे? यहाँ से प्रश्न बनेंगे कूट में। पहले तो डायरेक्ट बन सकता है कि लद्दाख का सर्वोच्च नागरिक सम्मान का क्या नाम है, तो डीवाल आर्यन जिम डस्टन, डीवाल आर्यन जिम डस्टन, ये लद्दाख का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। किसे दिया गया है 2022 में? तो दलाई लामा को दिया गया है। दलाई लामा तिब्बत के कौन से नंबर के गुरु हैं? तो चौदहवें नंबर के गुरु हैं।
दलाई लामा का वास्तविक नाम क्या है? दलाई लामा का वास्तविक नाम है तेंजिन गोत्सो, इनका वास्तविक नाम है। डिवाल आर्यन जिम डस्टन कौन सा संस्करण है? छठा संस्करण है। या किसके द्वारा दिया जाता है? तो लद्दाख स्वायत्त पहाड़ी विकास परिषद लेह के द्वारा दिया जाता है। यानी कि इसमें से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये छः प्रश्न बन सकते हैं जिनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि किसके द्वारा दिया जाता है। तो लद्दाख स्वायत्त पहाड़ी विकास परिषद लेह के द्वारा प्रदान किया जाता है। अगला पॉइंट है शहरों की वायु गुणवत्ता और स्वास्थ्य रिपोर्ट 2022। देखिए, वायु गुणवत्ता को लेकर के पूरे विश्व में समस्याएं पैदा हो रही हैं। इसमें से जो सबसे ज़्यादा समस्या है वो भारत में है, और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये शहरों की वायु गुणवत्ता और स्वास्थ्य रिपोर्ट बता रही है कि भारत की स्थिति बहुत ख़राब है। किसके द्वारा जारी किया जाता है? हेल्थ इफेक्ट इंस्टीट्यूट द्वारा। हेल्थ इफेक्ट इंस्टीट्यूट द्वारा जारी किया जाता है। इस यह जो जारी किया जाता है global burden of disease project के डेटा पर आधारित है। ये जो रिपोर्ट है वायु गुणवत्ता की, यह global burden of disease project इसके डाटा पर आधारित है, यानी ग्लोबल बर्डन ऑफ डिजीज के डा-, प्रोजेक्ट डाटा पर आधारित है और हेल्थ इफेक्ट्स इंस्टीट्यूट के द्वारा इसे प्रकाशित किया जाता है। इसमें पाया गया है कि भारत की राजधानी जो दिल्ली है यह विश्व की सर्वाधिक प्रदूषित शहर है। विश्व की सर्वाधिक प्रदूषित शहर है। यहाँ माना जाता है कि 110 माइक्रोग्राम पर घन मीटर 2.5 पीएम, यानी कि 2.5 पार्टिकुलर मैटर जो है ये 110 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर के रूप में पाया जाता है, यानी सर्वाधिक गंदा, सर्वाधिक प्रदूषित, एकदम आएगा एग्जाम में।
और इतना ही नहीं, नंबर एक पे भी भारत का एक शहर है और विश्व के नंबर दो पे भी भारत का एक शहर है, कोलकाता। यह भी बहुत ज़्यादा प्रदूषित है। माना जाता है कि चौरासी माइक्रोग्राम चौरासी माइक्रोग्राम पर घन मीटर कोलकाता में भी पाया जाता है और विश्व के चौदहवें नंबर पर मुंबई आता है। मुंबई में भी पैंतालीस पैंतालीस माइक्रोग्राम माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर पाया जाता है। यानी कि भारत की स्थिति देखिए कि विश्व के सबसे नंबर एक पर भारत का पोजीशन एक शहर और नंबर दो पे भी कोलकाता। यानी इतना वायु प्रदूषण है भारत में, आप समझ सकते हैं। यहाँ पे प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे? यहाँ प्रश्न पूछे जाएंगे, हाल ही में वायु गुणवत्ता रिपोर्ट जारी किया गया या किसके द्वारा जारी किया गया? तो यह हेल्थ इफेक्ट इंस्टीट्यूट के द्वारा जारी किया गया। यह किस प्रोजेक्ट पे आधारित है, किसके डाटा पर? तो ग्लोबल वर्णन ऑफ डिजीज प्रोजेक्ट, इसके डाटा पर आधारित है। विश्व का सर्वाधिक प्रदूषित शहर कौन सा है? तो दिल्ली नंबर एक पर, और कोलकाता का स्थान नंबर दो पे, मुंबई नंबर चौदह पे। यानी कि ये स्थिति बहुत ज़्यादा दयनीय है। यानी कि वायु गुणवत्ता को लेकर के अब भारत ने काफ़ी उपाय किए हैं। अब वायु गुणवत्ता को लेकर के अलग अलग प्रकार की मशीनें लगाई जा रही हैं कि वायु को खींचेगा गंदा, फिर अंदर फिल्टर होगा, फिर स्वच्छ वायु बाहर निकल जाएगा और कार्बन।